जब तुम इश्वर को देते हो दिल और उसे धोखा नहीं देते हो जब तुम खुद से ऊचे या नीचे लोगों को कभी नहीं चलते हो जब इश्वर के प्रती साफ दिल हो सब चीजों में जब तुम इश्वर की चाप लूसी वाले काम ना करो है ये बनना इमानदार इमानदारी है अपने कार्यों और वचनों से अशुथी को दू रखना और ना इश्वर ना लोगों को ठगना ये ही है मानदारी है अपने कार्यों और वचनों से अशुथी को दू रखना और ना इश्वर ना लोगों को ठगना ये ही है मानदारी ये तुम्हारे वचन बहानों से भरे हों भरे हों व्यर्ट्स पश्टि करणों से तो तुम सच्चाई का अभ्यास नहीं कर रहे ना ही तुम करना चाहते हो प्रकाश और मुक्ष कैसे पाओगे तुम अगर अपने राज न खोलो यदि तुम सच्चाई का मार्ग खोज प्रसन होते हों तो सदा तुम प्रकाश में जियोगे इमानदारी है अपने कार्यों और वजनों से अशुथी को तु रखना और ना इश्वर ना लोगों को ठगना इमानदारी है अपने कार्यों और वजनों से अशुथी को तु रखना और ना इश्वर ना लोगों को ठगना यही है इमानदारी यही है इमानदारी यदी चाहते हो इश्वर के घर में सेवा करना मेहनत से फायदे के उमीद के बिन तो तुम परमिश्वर के एक वफादार संध हो जिसे केवल एए इमानदार बनना यदी इश्वर की गवाही के लिए तुम अपना जीवन दो यदी चाहते हो उसे खुश करना बिन अपने बारे में सोचे पोशित तुम्हें प्रकाश करेगा और जियोगे उसके राज में हमेशा इमानदारी है अपने कार्यों और वजनों से अशुथि को दू रखना और ना इश्वर ना लोगों को ठगना इमानदारी है अपने कार्यों और वजनों से अशुथि को दू रखना और ना इश्वर ना लोगों को ठगना यही है इमानदारी यही है इमानदारी उपनारी इमानदा है वजना यही है झिल पर यही है इमानदार्ड कर रिर यही पर दोनिंग चमक्न स्वaalल यहीज गर अभं दोनियन झाल झाल